Hello aspirants, welcome to daily news analysis of The Hindu and Indian Express. Today the date is 4th February, so let's get started. Uh, but before starting, uh, let me tell you कि हम लोगों ने आज सुबह बजट डिस्कस किया है, ठीक है, और क्योंकि इंटरिम बजट है तो ज़्यादा कुछ नया नहीं था, बट इसका जो प्रोसेस, uh, प्रोसेस होता है पूरा बजट का, इसकी जो, uh, आप लोग जो चीज़ लक्ष्मीकांत में पढ़ते हो, तीनों तरह के अकाउंट, कंसोलिडेटेड फंड एटसेट्रा, अलग-अलग कौन-कौन सी स्टेटमेंट इसमें प्रेजेंट की जाती हैं, वो एक क्वेश्चन बनता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली कि पास्ट ईयर्स के ट्रेंड्स, जैसे कैपिटल एक्सपेंडिचर में ट्रेंड क्या रहा है throughout the 5 year, okay, revenue receipt, revenue expenditure में, फिस्कल डेफिसिट, रेवेन्यू डेफिसिट, इन सब में क्या रहा है, ये ट्रेंड से क्वेश्चन आता है। दूसरा जो, अ, प्रोसेस है, अलग-अलग, अ, अलग-अलग जो रिपोर्ट्स, अ, स्टेटमेंट प्रेजेंट की जाती हैं, वो एक क्वेश्चन बनता है। और फिर कितना रिसीट किस-किस, अ, जगह से आ रहा है, ठीक है, जैसे बोरोइंग से आ रहा है आपके पास, इनकम टैक्स से आ रहा है, देन कॉर्पोरेशन टैक्स से आ रहा है, एंड सो ऑन। ओके, तो ये तीन तरह के क्वेश्चंस, अ, पॉसिबल होते हैं आपको बजट से प्रीलिम्स में। ओके, फिर अलग-अलग स्कीम्स हैं जिनके बारे में हम धीरे-धीरे बात करेंगे, क्योंकि सूर्योदय स्कीम है उसके बारे में हमने कल के डिस्कशन में बात कर ली थी, कल का न्यूज़पेपर एनालिसिस में अच्छे से डिटेल में बात की थी हमने सूर्योदय स्कीम के बारे में। उसी तरीके से एक ब्लू इकोनॉमी 2.0 आएगा, ओके, इसे मैं आपके साथ कवर करूंगा मेंस 450 प्लस प्रोग्राम में, ठीक है। आप में से कुछ ने ज्वाइन किया है, कुछ ने नहीं किया होगा, but I would again suggest, uh, मैंने आपके लिए इसकी प्राइस रिड्यूस करके 500 मंथली कर दिया था बिकॉज कुछ बच्चों को अनअफोर्डेबल लग रहा था थोड़ा, okay, but, uh, just, uh, believe me, ये जो आपको रिटर्न देगा ना, अगर आप अगले साल के अटेम्प्ट के तैयार कर रहे हो इस साल के लिए, क्योंकि जब आप रोज इस तरह की चीजें करते हो तो आप ज्यादा बेटर प्रिपेयर होते हो रादर देन कि आप सोचो प्रीलिम्स के बाद मैं टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके कर लूंगा। वो उस तरह की शॉर्टकट पे रिलाई मत करना, वो नहीं देगा आपको उतने return. Okay, this test series etcetera they are total waste. So better है कि आप अपना 360 डिग्री हॉलिस्टिक नॉलेज की तरफ जाइए, अच्छे से कवर कीजिए चीज़ों को, और उसके बाद क्वेश्चंस अपने आप आपसे सॉल्व होंगे। But don't, uh, try to take a shortcuts कि मुझे कहीं से रेडीमेड नोट्स या टेस्ट पेपर में से कुछ डायरेक्ट आ जाएगा, नहीं आएगा। यूपीएससी इज नॉट फूल, वो सब मॉनिटर करता है कि कौन सी कोचिंग का मटेरियल मार्केट में सबसे ज़्यादा बिक रहा है, किसकी डिमांड सबसे ज़्यादा है। और यही रीज़न है कि विजन की पीटी 365 बहुत बुरी तरीके से फेल हुई है पिछले 3 प्रीलिम्स से। ओके, टोटल फेल हुई है, कुछ नहीं आता वहाँ से। टेस्ट पेपर्स किसी कोचिंग के, अ, काम नहीं आ रहे हैं। टेस्ट पेपर्स का सिर्फ अब एक मोटिव रह गया है कि आप अपनी सिली मिस्टेक्स को अवॉइड करने के लिए प्रैक्टिस कर सकते हो। जस्ट मेक श्योर कि आप एक टेस्ट पेपर को लीजिए अगर आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट है, एंड, uh, इंश्योर कि आप 60 टू 65 क्वेश्चन अगर आप सही कर रहे हो, उसके बाद आप उस टेस्ट पेपर को साइड में रख दीजिए।
दो घंटे पेपर सॉल्व करने के बाद तीन घंटे उसके एनालिसिस में वेस्ट मत करना। Okay, don't, don't commit that mistake. अगर आपने एक बार टेस्ट पेपर दो घंटे बैठ के सॉल्व किया एग्जाम मोड में, आपने सिक्सटी, सिक्सटी फाइव तक का स्कोर कर लिया है, ओके, वन ट्वेंटी प्लस तक का स्कोर अगर आप कर रहे हो तो फिर उस पेपर को साइड में रखो और आगे बढ़ो। Okay, focus more on the revision side. ये बातें मैं आपसे इसलिए कर रहा हूँ because अब आप आगे हो February में, क्योंकि ये यही मंथ है सबसे क्रूशियल आपका, यही मंथ है जो आपको किक स्टार्ट करेगा प्रिपरेशन। अदरवाइज इसके बाद आपके पास सिर्फ मार्च है और अप्रैल है, that's all. मई के बचे हुए जो दिन है उनको कंसिडर मत कीजिएगा, आपको उसे सी सैट को डिवोट करना ही होगा। एंड रिमेंबर कि आपने साल भर कितना पढ़ा है वो मैटर नहीं करता अगर आपने लास्ट के मंथ में, लास्ट वन मंथ में वो सारी चीज़ें रिवाइज नहीं की हैं तो। Okay, keep your sources limited, learn from others experience rather than, uh, uh, failing yourself. Okay, so चलिए, uh, let's start, uh, with the newspaper. Uh, इसकी, ये जो यूएस ने एयर स्ट्राइक किया है सीरिया और इराक में, इस रिलेटेड कुछ चीज़ें मैं आपको मैप के फॉर्म में दिखाना चाहूँगा, क्योंकि आज संडे है तो Indian Express में ज़्यादा कुछ होता नहीं है, तो हम इसको यहाँ से समझ लेते हैं एक बार। देखिए, पह-, पहले लोकेशंस, अ, देखेंगे। पहले मैंने आपको, अ, एक बात बताई थी कि इराक और ईरान, इन दोनों की बॉर्डर शेयर हो रही है। ईरान है आपका शिया कंट्री, राइट, और जबकि इराक जो है यहाँ पर एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन एक्टिव है जिसका नाम है इस्लामिक स्टेट। नहीं, अ, उसका पूरा जो पहले आईएसआई, अ, नाम रखा गया था वो उसी बेसिस पर रखा गया था, Islamic State of Syria and Iraq, right. अ, ये है सुन्नी लेड ऑर्गेनाइजेशन। तो जब से इसका राइज हुआ था तब से इसका एक सिंगल गोल रहा था कि the Shias they are not true Muslims, तो इनको एलिमिनेट करने का गोल इसका हमेशा से रहा। ठीक है, इनकी प्रेजेंस सीरिया में भी रहती है और इन सीरिया इराक में ही यूएस आर्मी ने भी अपने कुछ बेस बना रखे हैं, तो उस पर स्ट्राइक होती रहती है। उसी तरह जॉर्डन पर एक बेस था अमेरिका का, मिलिट्री बेस, जिस पर स्ट्राइक हुआ अभी, ठीक है, वहाँ पर उसके कुछ सोल्जर्स मारे गए। फिर बाइडेन ने कहा कि हम रिटेलिएट करेंगे, और ये जो आज की न्यूज़ है वही, वही रिटेलिएशन है कि जॉर्डन में इन्होंने जो हमला किया इराक, इराक से। ईरान की हमने जब हिस्ट्री देखी थी, मैंने आपके साथ पूरी डिस्कस की थी एक बार, तो उसमें मैंने आपको बताया था ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड, ठीक है, इस फोर्सेस के अगेंस्ट लड़ता रहता है यूएसए, ठीक है, जॉर्डन में अपने बेस से या इराक में अपने बेस से। अब यहाँ से कुछ लोकेशंस याद रखिए। पहला ये है आपका मेडिटेरेनियन सी, इसमें कौन-कौन सी कंट्रीज, अ, बॉर्डर शेयर कर रही हैं। एक हो गई आपकी इसराइल, ठीक, ये छोटा सा हो गया आपका गाजा जहाँ पे पूरी वॉर चल रही है। दूसरा ये वाला जो रीजन है ये है आपका वेस्ट बैंक, ये पूरी बॉर्डर बनाता है आपकी जॉर्डन के साथ। और ये है आपका लेबनान। अब लैन-, लेबनान क्यों इंपॉर्टेंट है? लेबनान इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैंने आपको बताया लेबनान में एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन एक्टिव है जिसका नाम है हिजबुल्लाह। ये भी ईरान का ही प्रॉक्सी है। Okay, and, uh, this is, uh, this is, uh, This is actually ये Sunni militant, sorry not Sunni, this is a Shia militant group. यहाँ पर गाजा में जो हमास है वो भी ईरान का ही प्रॉक्सी है, बट ये सुन्नी ग्रुप है। उसके बाद भी ईरान इसको मदद करता है, क्यों? क्योंकि ये इसराइल का एनिमी है। ऑलराइट, तो मेडिटेरेनियन सी से रिलेटेड क्वेश्चन आया था आपको 2017 के प्रीलिम्स में, जहाँ पे पूछा गया था कि कौन सी कंट्री है जो शेयर करती है मेडिटेरेनियन सी के साथ बॉर्डर। तो मैंने आपको इसका कीवर्ड पहले के लेक्चर्स में भी दिया है, I S L, जैसे फुटबॉल लीग चलती है इंडिया में, इंडियन सुपर लीग, तो इसराइल, सीरिया, लेबनान। ओके, ये आप देख सकते हैं इसराइल, ये है लेबनान और ये है सीरिया, ये यहाँ से अपनी बॉर्डर शेयर करता है मेडिटेरेनियन सी के साथ। ठीक है, इसकी कैपिटल है डमास्कस, इराक की कैपिटल है बगदाद, एंड फाइनली यहाँ पर है ईरान। अब देखिए यहाँ पर इराक तो यहाँ पे ये सुन्नी ऑर्गेनाइजेशन वगैरह सब एक्टिव हैं, तो इनको उकसा कौन रहा है? इनको थोड़ा सा उकसाता है सऊदी अरेबिया। क्यों? क्योंकि ये है सुन्नी। इसके अलावा ईरान, सऊदी अरेबिया और ऊपर टर्की है, टर्की भी सुन्नी है। Turkey and Saudi Arabia and Iran, इन तीनों में एक कंफ्लिक्ट चलता रहता है, आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट कि who is the leader of Islamic world. Okay, तो इन तीनों कंट्रीज में ये खींचतान थोड़ी थोड़ी चलती रहती है, तो एक दूसरे के प्रॉक्सीज के थ्रू एक दूसरे को परेशान करते रहते हैं। ओके, तो मेन हमें जो आज समझना था वो था कि इराक, सीरिया और जॉर्डन, इन सभी जगहों पर यूएस की थोड़ी थोड़ी मिलिट्री प्रेजेंस है, और ईरान की ये जो ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं ये इन्हीं यूएस सेटलमेंट्स को टारगेट करते रहते हैं। ठीक है, 40 killed in US air strike in Iraq and Syria. United States launched air strikes in Iraq and Syria against more than 85 terror linked to uh, Iran's Revolutionary Guard Corps. ठीक है, ये जो मैंने आपको बताया, और उसके मिलिटियास के अगेंस्ट, और काफी लोग मारे भी गए क्योंकि last week Iran backed militants ने अटैक किया था जॉर्डन में यूएस की मिलिट्री बेस पर। आडवाणी जी को भारत रत्न मिलेगा, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। दूसरा एक इन्वेसिव प्लांट का नाम है जिसको हम कहते हैं लेंटाना कमारा, ये काफी फेमस है, काफी सालों से सुनते आ रहे हैं। ठीक है, इन्वेसिव प्लांट है क्योंकि देखिए लास्ट ईयर 2023 में ना एक क्वेश्चन पूछा गया था कि तीन स्पीशीज के नाम देकर इनमें से कौन सा नॉक्टर्नल है। तो इसी तरीके से आपको ये सब चीजें नोटिस करती रहनी पड़ेंगी अपने नोट्स में। तीन चीजों के नाम देकर पूछ लेगा कि इनमें से कौन सा इन्वेसिव है। ओके, अब उसका आंसर आपको कोई एक जगह नहीं मिलता है, अलग-अलग दिन अलग-अलग न्यूज़ आर्टिकल्स में कुछ ना कुछ आता रहता है और वो इन्वेसिव प्लांट्स बन जाते हैं, राइट। तो क्वेश्चन इस तरीके से फ्रेम किया जाता है कि अगर आपने एक भी दिन कहीं न्यूज़पेपर स्किप किया होगा ना बीच में, तो कुछ ना कुछ ऐसा मिस कर जाओगे कि आप वहां पर क्वेश्चन में कुछ पॉइंट पता होंगे, कुछ नहीं पता होंगे। ये है कलारी पयट्टू, ये मार्शल आर्ट्स है केरल का। ठीक है, आगे चलते हैं।
Now see, uh, मोहल्ला क्लिनिक्स, यहाँ पर फ्री टेस्ट वगैरह किए गए 65,000 घोस्ट पेशेंट्स के, मतलब पेशेंट एग्जैक्टली एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं, सिर्फ फर्जी बिलिंग करने के लिए आपने दिखा दिया कि हमारे पास इतने पेशेंट्स आए 65,000 वगैरह, ठीक है, गवर्नमेंट ने उसके लिए पैसे दे दिए आपको, ओके, हॉस्पिटल्स को, जबकि वो पेशेंट एग्जिस्ट ही नहीं करते हैं, फर्जी बिलिंग हुई है पूरी, ठीक है, 65,000 ghost patient. Two private labs received 4.63 crore rupees for conducting pathology tests over 11 months. Probe report, Lieutenant Governor had earlier flagged irregularities, sought CBI probe, will take strong action against the guilty. तो इंडिया में इस तरह की चीज़ें होती रहती हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर, अ, दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है कि सीबीआई ये कंप्लीटली एग्जेम्प्ट नहीं है आरटीआई के व्यू से, ठीक है। अ, आरटीआई का इसका जो एक्ट है, अ, सीबीआई अपनी पावर कहाँ से ड्राइव करता है? सी-, अ, सीबीआई, अ, पावर अपनी ड्राइव करता है from Delhi special police establishment act, DP, uh, Delhi police establishment, uh, uh, Delhi police establishment act, ये special power act, in fact Delhi police special power act इसे, इसे ड्राइव करता है, जो कि 1946 में आया था और सीबीआई का कोई अपना एक्ट नहीं है। तो यहाँ पर एक सेक्शन है, section 24, It permits the information pertaining to allegations of corruption and human rights violation to be made available and it cannot be in, uh, included in the exemption list. यानी कि अगर सीबीआई की तरफ से सीबीआई पर कुछ ऐसे एलिगेशंस लगे हैं कि इन्होंने करप्शन किया है, ठीक है, या फिर इस तरह के एलिगेशंस लगे हैं कि इन्होंने ह्यूमन राइट्स वायलेशन करे हैं, जैसे किसी को कस्टडी में टॉर्चर किया गया हो, राइट, या रिश्वत देकर कोई केस इधर उधर किया गया हो, तो इस तरह की चीज़ों को आप ये क्लेम नहीं कर सकते कि भाई साहब सेक्शन 44, सेक्शन 24 के अंडर हम आरटीआई के दायरे से बाहर रखेंगे। नो नो, ये information with respect to corruption and human rights violation ये एक्सेप्टेड नहीं है आरटीआई से। देखिए, इस पॉइंट को याद रखिएगा। जब 3-4 स्टेटमेंट बनाए क्वेश्चन दिया जाता है ना, तो उनमें ऐसी एक स्टेटमेंट डाल दी जाती है जो कि आपको जनरली ट्रेडिशनल बुक्स वगैरह में नहीं मिलेगी। आप सीबीआई एक्ट पढ़ लीजिए, अ, लक्ष्मीकांत से, उसमें ये वाला पॉइंट नहीं मिलेगा आपको, आज ही पढ़ के देख लेना। Right, so remember section 24 permit करता है, अ, ऐसी इन्फॉर्मेशन को जो आप, अ, सीक्रेट रखना चाहो, रिवील ना करना चाहो, बट प्रोवाइडेड कि वो इन्फॉर्मेशन करप्शन या ह्यूमन राइट्स वायलेशन से रिलेटेड ना हो। CBI is not completely exempt from the purview of the RTI Act, uh, and the transparency law permits it to provide information pertaining to the corruption and human rights violation. Okay, आगे चलते हैं न्यूज़ पर।
अब देखिए, हम लोग प्राउड करते हैं democracy, democracy is an, uh, is an in our DNA, democracy, uh, we are India's mother of democracy. But यहाँ देखिए, चुने हुए एमएलए मस्त चार्टर प्लेन से घूम रहे हैं, ओके, उनमें हैदराबाद में शिफ्ट हो गए ये लोग, और रिसोर्ट को टर्न कर दिया गया है एकदम फोर्ट्रेस में, किलाबंदी कर दी गई है पूरी, ताकि झारखंड के एमएलए जो हैं कांग्रेस और जेएम के, इनको रोका जा सके कि बीजेपी इनको अप्रोच ना कर ले गई। ठीक है, ये है हमारी डेमोक्रेसी का हाल। एक तरफ जहाँ लोगों की रियल वेजेस गिर रहे हैं, उनकी इनकम घट रही है, अनएम्प्लॉयमेंट पीक पर चल रहा है, इन्फ्लेशन अच्छा खासा फील हो रहा है स्पेशली फूड प्रोडक्ट्स में, उसके बाद हमारे एमएलए अपने आप को बचा रहे हैं कि कोई प्रेडेटरी चीज़ ना आ जाए हमारे पास। Anyway, all rubbish going on in politics nowadays. Ladakh, अ, इसके बारे में हमने पहले भी बात की थी आपसे। अ, यहाँ पर मैंने आपको दो चीज़ें बताई थी। एक थी, अ, one was Leh apex body, ठीक है, और दू-, दूसरी बॉडी थी हमारे पास कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस, ठीक है, क्योंकि अब लद्दाख में सिर्फ ये दो हिल काउंसिल रह गए हैं, यही दो हिल काउंसिल रह गए हैं जो रिप्रेजेंटेशन है जहाँ पर लोगों का कुछ हद तक। अब ये दोनों, अ, ये जो लद्दाख लेह वाला है ये है mostly Buddhist dominated, and this Kargil, अ, ये है आपका मोस्टली शिया मुस्लिम डोमिनेटेड। सी, शिया और सुन्नी में एक बात याद, याद रखना कि जो सुन्नी मुस्लिम्स होते हैं ना, they are generally more orthodox, ठीक है, ये थोड़ा ऑर्थोडॉक्स ज़्यादा होते हैं, और the reason is कि उतना ज़्यादा एजुकेशन में ये लोग कभी ज़्यादा आगे गए नहीं हैं, ठीक है, जो भी हिस्टोरिकल रीजंस रहे हैं। तो she-, uh, Sunni Muslims are bit orthodox, थोड़ा सा बैकवर्ड, एजुकेशनली भी बैकवर्ड, सोशली भी बैकवर्ड, मॉडर्नाइजेशन से उतना ज़्यादा लिंक नहीं होते हैं। Shia Muslims they are educationally भी काफ़ी एम्पावर्ड हैं, ठीक है, आपकी अच्छी अच्छी गवर्नमेंट जॉब्स, पॉलिटिक्स में भी आपको ये मिल जाएंगे, so they are more liberal you can say, ठीक है। तो दोनों ने डिमांड की है कि हमें लद्दाख के लिए चाहिए स्टेटहुड, और स्टेटहुड के अलावा हमें सिक्स्थ शेड्यूल में ऐड कीजिए। सिक्स्थ शेड्यूल में ऐड करने का मतलब है कि वहीं के लोग, वहाँ की जब भी स्टेट सर्विस शुरू होगी, लद्दाख स्टेट सर्विस, तो सिर्फ वहीं के लोग उसमें, अ, एग्जाम में अपीयर हो सकेंगे। ऑलराइट, अ, वहाँ का जो लैंड है वो सिर्फ वहीं के लोगों के लिए रह-, रहेगा। अगर ऐसा कुछ करना था तो फिर आर्टिकल 35 ए हटाने का तो पूरा पर्पस ही डिफीट हो जाएगा, राइट। वैसे इस तरह के प्रोविजन हिमाचल प्रदेश में भी हैं कि आप आउटसाइडर ऐसे लैंड नहीं खरीद सकते जाके वहाँ पे इजीली। और एक तो लद्दाख भी वैसे ही कुछ प्रोटेक्शन अपने लिए डिमांड कर रहा है। Ladakh observed a complete shutdown on Saturday as thousands gathered in Leh to demand constitutional safeguards, protection of cultural identity and environment and statehood.
यह है आपका, अ, ले एडमिनिस्ट्रेटिव और ये है कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस, अ, जो रिप्रेजेंट करते हैं Buddhist and Shia Muslim dominated areas को। They were jointly protesting for statehood for Ladakh and demand for sixth schedule, six schedule की डिमांड, because, अ, ये एक ट्राइबल स्टेटस दे देगा लद्दाख को, जहाँ पर इन्फ्रिंज नहीं कर सकते आप ज़्यादा। जॉब रिजर्वेशन दे देगा लोकल पीपल को, और लोकसभा में इनको सीट चाहिए one each for Leh and Kargil. Okay, ये इनकी कुछ डिमांड्स हैं। अ, लद्दाख को, अ, जम्मू कश्मीर को बाइफर्केट करके लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया था on fifth August 2019। Minister of home affairs ने इनकी डिमांड के लिए कंस्टिट्यूट की एक high powered committee, uh, to address the grievances and demands, और and this committee is headed by mister Nityanand Rai. The committee has agreed to examine the demand of civil society groups in Ladakh to provide constitutional safeguards. Okay, यहाँ पे देखिए, अ, thirty, thirty Indian fugitives were located abroad. ठीक है, ये अब्रॉड भाग गए हैं, ये 30 इंडियन, अ, शुद्ध हिंदी में बोलें तो भगोड़े टाइप लोग, ठीक है, Nirav Modi type. Interpol, international police बोलते हैं इसको। इंटरने-, अ, Interpol maintains a database of suspected foreign terrorist fighter. ठीक है, अभी कई तरह के कार्ड इशू करता है, red card, blue card, violet card, ठीक है, वो सब मैं आपको प्रीलिम्स के सीरीज में बताऊंगा। वैसे वो उस पर क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत कम है, इस तरह के बकवास क्वेश्चन नहीं पूछता यूपीएससी। Military and police bust a racket illegally selling army's new uniform. अब ये जो आप गाड़ी में देख रहे हैं कि न्यू यूनिफॉर्म है आर्मी की। अब जरा इमेजिन कीजिए कि अगर आर्मी की यूनिफॉर्म इस तरीके से ओपन मार्केट में बिकने लगे तो ये कितना ईजी हो जाएगा टेररिस्ट के लिए कि आर्मी की यूनिफॉर्म पहनो, और जैसे उरी में किया था इन लोगों ने, अंदर, अ, अंदर घुस के हमला, ठीक है, आर्मी, आर्मी वाले ही बन के गए थे वो। तो इस तरह की चीज़ें ना हो इसलिए पहले तो ये, आ, यूनिफॉर्म जब डिज़ाइन की गई ना तो इस पर आईपीआर लिया गया, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, ताकि और कोई इसको बना नहीं सकता। काउंटरफेट, काउंटरफेट यूनिफॉर्म्स यानी कि कॉपी की गई यूनिफॉर्म, नकली uniforms. A major racket of illegal sale of the new combat pattern uniform is being run in the open market. Now, uh, ये, uh, the new digital pattern combat uniform was unveiled by the army on January 15, 22. Okay, new uniforms दी गई हैं। इसके फायदे ये हैं कि this fabric has been made lighter, ठीक है, हैवी फील नहीं होगा आपको ज़्यादा, स्ट्रॉन्गर भी है, ब्रेथेबल भी है, and quick drying and easier to maintain. Army ने इसके लिए लिया है intellectual property right for design and camouflage patterns for ten years, for ten years, for ten years period, okay, और extendable for another 5 year. तो 10 ईयर पीरियड्स के लिए आईपीआर मिला है और एक्सटेंड किया जा सकता है अगले 5 साल भी। The above has been done to prevent unauthorized vendors from manufacturing and selling the combat pattern dress in the open market, posing a serious security threat.
Now, this uniform will only be sold in the army's unit run canteens. Due to IPR, Army now possesses exclusive rights to the design and can file a legal suit against any design infringement and unauthorized, uh, reproduction of this design. ठीक है, अगर आप जबरदस्ती कॉपी करते हो आर्मी की यूनिफॉर्म्स को तो आप पे, अ, कॉपीराइट, अ, सॉरी, पेटेंट आईपीआर के वायलेशन के अगेंस्ट सूट फाइल किया जा सकता है आपके अगेंस्ट। Now, अ, ये दो नाम याद रखिएगा। अ, पहले 22 में यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था, 3-4 स्पीशीज के नाम दे दिए थे और पूछा गया था कि इनमें से कौन सा बर्ड नहीं है। ठीक है, which of the following is not bird. तो इसी तरीके से यहाँ पर ये बटरफ्लाई है और ये दोनों नाम याद रखेंगे आप। First is dusted Apollo and second is banded Apollo. अब अपोलो नाम हो सकता है कि आपको जब क्वेश्चन फ्रेम करके दिया जाए कि ये दोनों क्या हैं, तो उसमें एक ऑप्शन मिल सकता है कि ये, अ, मून के, मून के कोई क्रेटर्स हैं। ठीक है, अभी अपोलो मिशन से दिमाग में भी वही आएगा, तो मेजोरिटी बच्चे को अगर नहीं पता होगा आंसर तो मून क्रेटर टाइप की चीज़ मार देंगे, या फिर वो कह देंगे कि मून मिशन के लिए बनाए जाने वाले कोई स्पेसक्राफ्ट हैं या सैटेलाइट्स हैं। राइट, सैटेलाइट्स भी बोली जा सकती है कि चाँद पे भेजे जाने वाली सैटेलाइट्स है या चाँद पे भेजे जाने वाले रोवर्स हैं। No, these are butterflies, remember them. इसी तरह क्वेश्चन, ठीक है, वो, अ, वेगिंग डांस, वैगल डांस, इस तरह के क्वेश्चन यहीं से आते हैं, शॉर्ट से उठ के एकदम। सो इस तरह की चीज़ें याद रखिएगा, ये अपने नोट्स में लिख लो अच्छे से। Dusted Apollo a rare high altitude butterfly, और उसी के साथ ये भी देख लेना और इसको थोड़ा सा रिवर्स इंजीनियरिंग कर ले, कर लेना। अगर आपने प्रीलिम्स कोर्स ज्वाइन किया तो वो मैं क-, करवाऊँगा ही उसमें। ठीक है, कई बार इस तरह लेख के नाम आते हैं तो हमें थोड़ा सा इनको, अ, बैकग्राउंड में जाके देखना चाहिए इनके बारे में। ठीक है, मनी महेश लेक चंबा में है, अ, हिमाचल प्रदेश में। ये, अ, बटरफ्लाई हमें मिलता है लद्दाख से लेकर वेस्टर्न नेपाल तक। ठीक है, अ, दूसरा बटरफ्लाई का नाम है banded Apollo, dusted Apollo, banded Apollo, याद रखिएगा, हाई एल्टीट्यूड बटरफ्लाई है, हिमाचल प्रदेश में मिलते हैं। ठीक है, ये बहुत प्रोबेबल क्वेश्चन बनता है आपके प्रीलिम्स के लिए। यहाँ पे यूएस ने 8 ड्रोन मार गिराए हैं यमन के, यमन में, वही हाउदी रेबल्स वाला इशू है जो इतने दिन से हम लोग समझ रहे हैं। US air strike on Iran link groups anger Iraq and Syria. अब ये दोनों भी गुस्सा हैं कि यूएस ने हमारी टेरिटरी पर, टेरिटरी पर स्ट्राइक किए हैं, तो अब ये भी उसका रिवेंज लेना चाहेंगे। इराक का कहना है this aggressive air strike will push the security situation in Iraq and the region to the brink of abyss. Iraq के प्राइम मिनिस्टर का नाम है शिया अल सुदानी। अगर आप कोई दूसरे एग्जाम की बात कर रहे हैं, यूपीएससी कोई दूसरे एग्जाम या, अ, आरबीआई वगैरह बैंकिंग के एग्जाम, तो उसमें ये इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं, फलाना प्राइम मिनिस्टर फलाना प्रेसिडेंट, बाकी सिविल सर्विस में नहीं आते हैं। Meanwhile Russia called for UN Security Council meeting over the threat to peace and safety created by US strikes on Syria and Iraq.
नो, एक ऐसी कंट्री जिसने यूक्रेन को लगभग पूरा बर्बाद कर दिया है, वो कह रहा है कि ये यूएस ने जो स्ट्राइक की है ना, ये पीस और सेफ्टी को थ्रेटन करता है। Right now this is a sheer double standard. But at the same time what you need to say is कि वेस्ट एशिया में, वेस्ट एशिया का जो रीजन है पूरा, इसमें यूएसए ने जब अनकंडीशनल सपोर्ट दिया है ना इसराइल को, और पता है इवन अब आज आप अमेरिका के कॉमन लोगों से भी पूछोगे ना तो वो भी यही कहते हैं कि इसराइल ने वॉर की वो ठीक है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा आगे चला गया है। ठीक है, आपको हमास नेटवर्क डिस्ट्रॉय करना था वहाँ तक ठीक था, आपने तो पूरा का पूरा गाजा ही डिस्ट्रॉय कर मारा है। और एक तो यूएसए का ये जो अनकंडीशनल सपोर्ट है तो वेस्ट एशियन कंट्रीज कोई ज़्यादा खुश नहीं है यूएसए से। और रशिया एंड चाइना का जो कॉम्बिनेशन है, जो कोलिशन है, वो इसको स्टेप इन कर रहा है। और यही रीज़न है कि रशिया ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में एक मीटिंग बुलाई है इसके अगेंस्ट, ये जो स्ट्राइक्स उन्होंने की है। राइट, तो आप कह सकते हो कि West Asia is looking for a new and more trusted partner which is Russia and China. Clear? USA पे उनका ट्रस्ट अब नहीं रहा, उनको लगता है ये पूरा बायस्ड है इसराइल के फेवर में। Now, Maldives formally request India to share details of Coast Guard actions. अब यहाँ पे गेंदा भैया बहुत ही भावनाओं में बह गए, I mean मुज्जू थोड़ा भावनाओं में बह गए, ओके, ये थोड़ा ज़्यादा ही आगे जा रहे हैं। अब बजट में मैंने आपको बताया कि बजट में हमने जो ग्रांट देते हैं इन कंट्रीज़ को, अपने नेबरहुड कंट्रीज़ को सार्क नेशन में, ये ग्रांट हमने इंक्रीज किया है उल्टा। 400 करोड़ की जगह हमने 700 करोड़ से ज़्यादा दिए हैं मालदीव्स को अभी दो दिन पहले ही। उसके बाद भी इनका एटीट्यूड देखिए। Maldives government formally requested to Indian government to provide comprehensive detail of an incident in which Coast Guard personnel allegedly boarded three Maldivian fishing vessel operating within the economic zone. Three fishing boats within the Maldives EEZ without prior consultation with relevant authorities. अब इसके बारे में थोड़ा सा एक मैप दिखाना होगा आपको, थोड़ा ये ईज़ेड वगैरह देख लेते हैं क्योंकि आज हमारे पास टाइम है उस चीज़ के लिए। ओके, देखिए ये जो पहला 12 नॉटिकल माइल्स तक का एरिया है, ठीक है, आपकी जो टेरिटो शोर लाइन है वहाँ से लेके ये 12 नॉटिकल माइल्स तक ये कहलाते हैं आपके टेरिटोरियल वाटर्स, ठीक है, टेरिटोरियल सी। यहाँ पर आपकी कंट्री की सॉवरेनिटी एक्सटेंड होती है। Sovereignty extends to air space, water column, sea bed and sub soil, allowing for right of innocent passage. ठीक है, यानी कि अगर कोई कंट्री की शिप यहाँ से पास होना चाहते हैं तो एकदम इनोसेंट पास, मतलब कोई ऐसा आर्म्ड वाला शिप नहीं होना चाहिए। दूसरा 12 नॉटिकल माइल, उसके बाद अगले 12 नॉटिकल माइल्स यानी 24 नॉटिकल माइल्स तक हम कहते हैं उसको कंटिग्यूअस जोन। ठीक है, यहाँ पर लिमिटेड एनफोर्समेंट की जा सकती है, ठीक है, आप रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हो कुछ, लेकिन लिमिटेड, ज़्यादा नहीं।
ओके, अ, ये हो गया कंटिन्यूस जोन। और फिर 200 नॉटिकल माइल्स तक कहलाता है हमारा E E Z, that is exclusive economic zone. तो इसमें क्या फायदा है, यहाँ पर sovereign rights for exploring, exploiting, conserving and managing living and non living resources of the water column and underlying continental shelf. ठीक है, तो यहाँ पर भी ई जेड हर कंट्री का एक्सक्लूसिव जोन है जहाँ पर सिर्फ वही कुछ माइन वगैरह को एक्सप्लोर कर सकता है। जैसे हमने पॉली मेटालिक नोड्यूल्स, ठीक है, ये निकालने की कोशिश की है समंदर से। अब ये जो नॉटिकल माइल्स में लिखा है ना, तो इसको 1 नॉटिकल माइल्स होता है आपका around, around 1.8 kilometres. Okay, 1 nautical miles 1.8 kilometre के बराबर हो जाता है। ओके, आ, तो, आ, ठीक है, ई जेड वगैरह समझ में आ गया। आगे चलते हैं वापस। रिड्यूसिंग अमोनिया एमिशन, देखिए अमोनिया के एमिशन राइस से भी होते हैं, वीट से भी होते हैं और मेज क्रॉप से भी होते हैं। That is, uh, that is first point to remember. Second is effective management of fertilizer in the growing of these crop would could lower the atmospheric ammonia emissions from farming by up to 38%. Now, 51 to 60% of anthropogenic ammonia emission can be traced back to crop cultivation. जैसे हम लोग बात करते हैं ना कि हमें अपने क्रॉप कल्टीवेशन जो है उसको थोड़ा सस्टेनेबल बनाना है, right. And about half of these emission are associated with rice, wheat and maize. तीन ही क्रॉप से हाफ से ज़्यादा नाइट्रोजन, ये इसके अमोनिया के एमिशंस हो रहे हैं, ठीक है। अब बेस्ट थिंग है कि यहाँ पे आप इसको कोट कर सकते हो, जहाँ पे हम बात करते हैं टेक्नोलॉजी का कैसे यूज करें एग्रीकल्चर में। तो इन्होंने यहाँ पे यूज किया है machine learning to model ammonia output from rice, wheat and maize agriculture. ये global ammonia emission has reached 4.3 teragrams in 2018। ये सब वो बकवास है आपका, अ, ज़्यादा कुछ काम की न्यूज़ नहीं है उसमें कुछ। अ, टाइफाइड की बात है तो टाइफाइड एक बैक्टीरियल डिजीज है, बस इतना याद रखिएगा। Okay, it is a, it is a bacterial disease. हम्म, यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं जो हमारे काम आएँगे। फर्स्ट is कि Indian state of forest report जो आई थी 2021 में, उसने बताया था कि 3 स्टेट्स हैं जिनमें सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है फॉरेस्ट कवर में। अभी तीनों स्टेट के नाम याद रखिएगा, कर्नाटका, आंध्रा एंड तमिलनाडु। ठीक है, मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आएँगे तो उनमें इस तरह के पॉइंट्स डाले जाते हैं। ओके, और मेंस है तो उसमें तो आपको कोट करना ही है। कर्नाटका में सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, then Andhra, then Tamil Nadu. Similarly, 80% of the land area in Arunachal Pradesh is under forest cover. So this is second important point.
ये तो ठीक है, 28, uh, ट्री पर पर्सन वाली बात है। In all grasses produce nearly as much oxygen as the trees of the world. Okay, तो ग्रास उतनी ही ऑक्सीजन प्रोड्यूस करती है जितनी ट्री करते हैं। इसके अलावा मैराइन साइनोबैक्टीरिया एंड एल्गई जो फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करते हैं, they produce as much as oxygen as all land plants. Okay, तो ये दो अच्छे पॉइंट्स हैं, इनको याद रखिएगा। फिस्कल कंसोलिडेशन की बात है तो आज ही हमने सुबह ही समझा है बजट के बारे में फिस्कल कंसोलिडेशन। फिस्कल डेफिसिट एक बार फिर से देखते हैं, फिस्कल डेफिसिट क्या था हमारा। Okay, total expenditure minus total receipt but excluding, excluding, excluding the borrowings. Clear? अब सुबह गवर्नमेंट के डेटा के हिसाब से हमने क्या देखा था कि अगर हम मान लें टोटल एक्सपेंडिचर कितना है हमारा 100, ठीक है, टोटल रिसीट भी मान लेते हैं कि 100 आई थी, ठीक है, बट उस 100 में से 28 आपकी बोरोइंग से आती है, ठीक है, तो हमें इस बोरोइंग को हटाना है, एक्सक्लूड करना है, तो हमारा कितना रह जाएगा फिर रिसीट, नेट रिसीट रह जाएँगे 72, ठीक है, तो हमारा फिस्कल डेफिसिट कितना निकल आएगा, ये निकल आएगा 28, राइट। अब इस फिस्कल डेफिसिट को भरने के लिए गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट इशू करेगी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, एक तरह की बॉन्ड्स होती हैं जो, अ, रिटेलर्स परचेज कर सकते हैं, institution investors like mutual funds वगैरह इन्वेस्ट, अ, यूज कर सकते हैं। इसके अलावा, अ, आरबीआई इनडायरेक्टली एसएलआर कोटा इम्पोज करता है बैंक्स पे कि आपसे 18% करीब अपना एसएलआर कोटा में रखिए, you can keep this SLR in form of government security. तो इनडायरेक्टली बैंक, अ, भी इन्वेस्ट कर रहा है इन बॉन्ड्स में। बजट ने क्या कहा कि हम रिड्यूस करेंगे fiscal deficit target to one five point one percent of GDP in 24-25, ठीक है, और, अ, 4.5% ऑफ जीडीपी पहुंचेंगे बाय 25-26। अब ये याद रखिएगा कि लास्ट 5 ईयर जो ट्रेंड रहे हैं फिस्कल डेफिसिट में, ठीक है, वो बिल्कुल कांस्टेंट रहे हैं, ठीक है, डिक्लाइन ही हो रहा है लगातार पिछले 5 साल से हमारा फिस्कल डेफिसिट, तो वो अच्छी खबर है। टोटल रेवेन्यू गवर्नमेंट के पास कितने आए हैं, तो 30 लाख करोड़, और टोटल एक्सपेंडिचर कितना है, 47 लाख करोड़ का, यानी कि 17 लाख करोड़ का डेफिसिट है, ठीक है। अब इसको मैनेज कहाँ से करेंगे हम लोग, इसको मैनेज करेंगे गवर्नमेंट, इसके लिए बोरोइंग करेगी। Now higher a government fiscal deficit as share of GDP, uh, less likely is that lender will be paid back without trouble. अब सपोज कि हमारा फिस्कल डेफिसिट बढ़ता जाए, जैसे कोविड के टाइम पर हो गया तो ऑलमोस्ट 9.5 परसेंट, ठीक है, अभी बढ़ के कहीं 15 परसेंट हो जाए इस तरह का, यानी आपका डेफिसिट बढ़ता जा रहा है, यानी कि आपके नेट एक्सपेंडिचर माइनस जो नेट रिसीट है आफ्टर एक्सक्लूडिंग बोरोइंग, ये इंक्रीज होती जा रही है। तो ये श्योर है कि कहीं ना कहीं ये गवर्नमेंट कल को डिफॉल्ट कर जाएगी, ठीक है, इसका बढ़ता जा रहा है डेफिसिट। तो higher a government fiscal deficit as share of GDP, less likely the lenders will be paid back without trouble, ठीक है। तो इसलिए भी फिस्कल डेफिसिट को विद इन लिमिट रखना जरूरी हो जाता है, अदरवाइज जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो कहते हैं कि नहीं नहीं आपकी जो ये गवर्नमेंट बॉन्ड्स वगैरह ये सब बहुत खड्डे में जा रही है। श्रीलंका में क्या हुआ था, यही हुआ था, जब उनका राष्ट्रपति भाग गया था तो उनकी बॉन्ड्स की वैल्यू पूरी गिर गई थी। तो मार्केट में लोगों ने कहा यार सौ रुपये की बॉन्ड थी, पचास रुपये में खरीद लो, ठीक है, लेकिन कोई खरीदने को तैयार ही नहीं था। तो ये चीज़ें हो जाती हैं <clears throat> जब आप फिस्कल डेफिसिट हद से ज़्यादा बढ़ जाता है। गवर्नमेंट फंड क्यों करती है? अब गवर्नमेंट इसको फंड करने के लिए बोरो करती है money from the bond market, treasury bill वगैरह इशू करेगी एंड सो ऑन। तो 24-25 में गवर्नमेंट की बोरिंग्स होंगी करीब करीब 14 लाख करोड़। आरबीआई भी परचेज करता है सेकेंडरी मार्केट में जाकर from private lenders. It not only borrows from private lenders but also indirectly from the central bank, ठीक है। ओपन मार्केट ऑपरेशन हमें पता है, open market operation buying and selling of government bonds, okay, that is that defines the open market operation. इस, इसके अलावा, इसके अलावा एक हमने पढ़ा था ऑपरेशन ट्विस्ट, मैंने आपको अपनी प्रीलिम्स की रिवीजन सीरीज में अभी कराया दो दिन पहले ये सब चीज़ें, इसलिए मैं इनको ज़्यादा डिटेल में नहीं ले रहा हूँ। प्रॉब्लम आती है रेट की, ठीक है, रेट की इंटरेस्ट रेट इस पे गवर्नमेंट जो देगी वो ज़्यादा दिक्कत देता है। So as government finance worsen, demand for the government bond begins to drop, ठीक। अगर हमारा डेफिसिट बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, गवर्नमेंट पे कर्जा ज़्यादा बढ़ने लगे, तो लोगों को लगेगा कि यार ये कल को डिफॉल्ट कर सकती है गवर्नमेंट, जैसे श्रीलंका में हुआ। तो इस तरह की चीज़ में फिर अगर आप नई बॉन्ड इशू कर रहे हो तो वो लोग क्या कहेंगे कि आप हमें हायर इंटरेस्ट रेट दीजिए तो हम इन्वेस्ट करेंगे, क्योंकि रिस्क ज़्यादा दिख रहा है हमें आपके बॉन्ड में। तो ये जो इंटरेस्ट रेट है ना वो बढ़ जाता है आपका जब भी आपकी बॉन्ड्स रिस्की दिखती है मार्केट में, right. Now, government to offer to pay higher interest rate to lenders and leading the higher uh, leading to higher borrowing cost for the government. Similarly, central bank lending rates, which were near zero in many countries like USA, Europe, before the pandemic, now they have risen sharply in the aftermath of pandemic. तो इंडिया में जिन लोगों ने अपना फॉरेन से पैसा लाके इन्वेस्ट किया था वो वापस से आउटफ्लो होने लगा, ठीक है, वो अपना पैसा वापस ले जाने लगे क्योंकि उनके यहाँ पर जो लोन मिल रहा था अब वो कॉस्टली हो गया है, क्योंकि उन लोगों ने भी अपने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिए हैं। तो इस वजह से हमारे यहाँ भी और ज़्यादा महँगा हो जाता है परचे मनी मार्केट से उठाना।
ये फिस्कल डिसिप्लिन, अ, डेफिसिट मैटर क्यों करता है? See, it has a strong direct relationship between government's fiscal deficit and inflation in the country. क्योंकि अगर हाई फिस्कल डेफिसिट यानी गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा बोरोइंग कर रही है, हाई फिस्कल डेफिसिट आरबीआई कह सकता है और करेंसी प्रिंट करके दे दो, तो ये हाई फिस्कल डेफिसिट अल्टीमेटली क्या करेगा? अल्टीमेटली मार्केट में इन्फ्लेशन बढ़ाएगा। इन्फ्लेशन टॉपिक हम पूरा समझ चुके हैं पहले, ठीक है, तो I am not going into that detail again. तो ये हाई फिस्कल डेफिसिट, इससे होगा higher inflation. Fiscal deficit recently reached to as high as 9.17% during the pandemic year. The low fiscal deficit may improve the ratings assigned to the Indian government bond. IMF warned India's public debt could rise to more than 100% of GDP in the medium term due to risk, although center disagree करता है इस पे। Center has been keen on tapping the international bond market. कि फॉरेन से जो पैसा वैसा मिलता है ना, लोन वगैरह, काफी सस्ता मिलता है यार, 0%, 1% इस तरह से। और हमारे यहाँ लोन के रेट देखिए, इसलिए हमारी गवर्नमेंट या प्राइवेट कंपनीज यही चाहती हैं कि, अ, इसमें, अ, फॉरेन जो एक्सटर्नल बोरोइंग है वो हम लोग ज़्यादा करना चाहते हैं, क्योंकि वहाँ से सस्ता लोन आता है। इंडिया में लोन बहुत महँगा है। वाराणसी मथुरा मॉस्क जो चल रहा है, अ, ज्ञानवापी वाला, उसमें मैंने आपके साथ एक बार एक्ट डिस्कस किया था, places of worship in, uh, act, ठीक है। इसने क्या किया था कि फ्रीज कर दिया था सब कुछ, जो जिस, अ, वर-, अ, जिसका भी जो स्टेटस 15 अगस्त 1947 को रहा होगा, चाहे वो मंदिर हो तो मस्जिद रहा, अ, मंदिर रहेगा, मस्जिद रहा हो तो मस्जिद रहेगा, चर्च रहा हो तो चर्च रहेगा। इस तारीख को जिसका जो स्टेटस था वही रहेगा। कुछ एक्सेप्शन दे दिए गए थे। एक्सेप्शंस क्या थे? पहला कि ये किसी भी एंशिएंट या हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट को अप्लाई नहीं होगा, जैसे ताजमहल को, ठीक है, एंड आर्कियोलॉजिकल साइट रिमेन्स जो कवर्ड हैं अंडर अमासार, ठीक है, इन पर अप्लाई नहीं होता है, ये एग्जेम्प्टेड है। Second, it will not apply to any suit that has been finally settled or disposed of, any dispute that has been settled by parties before passing of this act. अगर कोई मैटर था, अ, बट वो आपस में से अब सेटल हो चुका है, तो सेटल हो गया तो अब ये मत कहिए आप तो एक्ट ले आए ना, चलो इसको वापस से वही स्टेटस दो जो आज़ादी के टाइम था। नहीं, ऐसा नहीं। अगर आपने सेटल कर लिया आपस में तो बस हो गया सेटल, अब चेंज नहीं करना। ओके, अ, और conversion of any place that took place by acquiescence, ठीक, तो ये इसमें एक्सेप्शंस थे। इसके बाद अब आइए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे, why hasn't the act barred suits on Gyanvapi. Okay, तो अब आप जो ये सूट्स फाइल कर रहे हो कोर्ट में ज्ञानवापी के अगेंस्ट, तो ये, अ, एक्ट के बी-, अ, एक्ट को कन्फ्लिक्ट नहीं कर रहे हैं क्या? तो कोर्ट का कहना है नहीं कर रहे हैं, क्योंकि दी मॉस्क कमेटी, अ, क्या हो रहा है यार, The mosque committee sought rejection of the suit on the ground that Places of Worship Act prohibits such litigation. However, court observed so far, uh, say that the act does not bar these suits and they must go on. ठीक, तो अब कोर्ट ऐसा क्यों कह रहा है कि ये एक्ट बार नहीं करता, करता तो है नहीं, पर इनका कहना है the, the suit is aimed to assert the right of worship of Hindu deities and not seek to convert the status of mosque. तो यहाँ पर जो हिंदू लोग हैं वो ये नहीं कह रहे हैं कि इस मॉस्क को हटाइए और मंदिर डिक्लेयर कर दीजिए इसे, no, they are just saying कि, अ, हमें अपने हिंदू डिटीज को जो उसमें शिवलिंग मिला है उसको वर्शिप करने का अधिकार दिया जाए। The act does not de-, uh, de-, uh, define the term religious character. A structure cannot have a dual character of being both Hindu and Muslim. ठीक है, तो फैसला तो उस पर करना ही पड़ेगा कुछ ना कुछ। The act cannot be an absolute bar on proceedings to certain, uh, to ascertain its religious character. The suits are not barred by Places of Worship Act as what, uh, what is under challenge is the compromise decree based on 1968 agreement. As the decree was drawn up before the commencement of 1991, so it is not applicable to the uh, to the case. Court का कहना है कि डेक्री पहले ही अनाउंस कर दी गई थी आपके इस एक्ट के पास होने से पहले, तो इसको अलाउ नहीं कर सकते। ओके, बाकी की स्पोर्ट्स न्यूज़ है, जल्दी से Indian Express और देख लेते हैं थोड़ा, इसमें क्या काम का है, रिवर्स में चल देते हैं। ठीक है, ये तो फालतू की न्यूज़ है लास्ट में। Okay, MeitY, this is one important, uh, news. MeitY loops in top tech firms. MeitY यानी ministry of information technology, uh, it, uh, loops in top tech firms for digital India future lab initiative. MeitY ने बड़ी-बड़ी कंपनी जैसे क्वालकॉम, आईबीएम, महिंद्रा, ठीक है, लावा, बोट, एनएक्सपी सेमीकंडक्टर, सांख्य लैब, अ, ऐसे कुछ 22 फर्म को अपने साथ इनलिस्ट किया है to enable the next generation high performance electronic system design in the country. Triple P mode में, अ, माइटी ने लॉन्च किया है digital India futures lab programme. तो पहले तो इस मिनिस्ट्री का नाम याद रखिए, किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है, तो माइटी ने किया है। The program will help startups and other companies to develop their own intelli-, intellectual, uh, pro-, properties and standards. Okay, trillion dollar का मार्केट है, the opportunities there for the global electronic system design and manufacturing sector.
संडे को Indian Express ज़्यादा होता नहीं। ओके, अब आप कह सकते हो कि नीतीश कुमार को खुश करने के लिए किया है क्या ये, तो हो भी सकता है। Bihar State Disaster Management Authority, it has introduced a device matching the CM's name for farmers and common people to alert them on lightning, flood, heat wave and cold wave. ठीक है, फार्मर्स को अलर्ट करेगा अबाउट कि बिजली गिरने वाली है या फ्लड आ-, आने वाले हैं, हीट वेव चलेगी आज या कोल्ड वेव चलेगी। ठीक है, तो इस तरह की इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा ये डिवाइस जिसका नाम है Nitish. Novel initiative technological intervention for safety of human life. Nitish, the disaster management authority, IIT Pune के साथ इसने काम किया। It has come up with a pendant shape device that will sound alerts to its users through voice message और lightning और flood, heat waves and cold waves. तो अब ये वर्क कैसे करेगा? Uh, Nitish pendant will sound an alert to its users half an hour before the lightning और flooding. The pendant will get charge from the body heat, that is good thing. It will send voice messages और it can change its colour from green to red, या फिर, uh, device will keep warming till the user switches off. यानी कि ये तीन तरीके हैं जिस तरीके से डिवाइस हमसे कम्युनिकेट कर सकता है। बाकी टॉपिक्स, uh, कॉमन ही हैं शायद The Hindu और Indian Express में। ओके, सो, uh, बस इसमें इतना ही काम का था। And now, uh, this is last call, please, uh, prelims, uh, revision series को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि इसके बाद अगर आप कभी करेंगे ना फ्यूचर में नहीं है फिर आपके पास टाइम इतना कि आप उसको ठीक से कवर कर पाएँ। ओके, तो nothing is more precious than your attempt. Alright, uh, so, uh, do join, uh, the prelims revision series, जिसमें हम स्टैटिक को भी और साथ में करंट अफेयर को भी पूरी तरीके से कवर कर रहे हैं। So that's it for this session. Thanks for joining. Have a great day and keep learning.